सुप्रभात बच्चों, कृपया आप अपने हिंदी पाठ्य पुस्तक लीजिए और पेज नंबर 56 खोलिए। आज हम पढ़ेंगे एक चित्रकथा जिसका नाम है एकता में बल। तो इस कहानी में हमें एकता के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है तो आइए कहानी शुरू करते हैं। सोनपुर गाँव में एक किसान रहता था। वो दिन रात खेतों में मेहनत करके अपने परिवार का पालन पोषण करता था। उसके चार बेटे थे। तो ये है किसान और ये खेत में काम करता है और बहुत मेहनत करके अपने परिवार का भरण पोषण करता है और इसके, इस किसान के चार बेटे थे। ठीक है, फिर वे हमेशा आपस में लड़ते झगड़ते रहते थे। किसान ने अपने बेटों को कई बार समझाया कि लड़ाई झगड़ा छोड़कर खेतों में काम करो, परंतु वो नहीं माने। एक दिन किसान बीमार पड़ गया। ठीक है तो क्या हुआ? ये जो किसान है, ये इनके चार बेटे हैं। ये चार बेटे हमेशा आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं और उनके जो पिताजी हैं, ये जो किसान है, ये इनको, इन चारों चारों बच्चों को हमेशा समझाता है कि आपस में लड़ाई मत करो, ठीक है, और मिलजुल कर काम करो, मेहनत करो, ठीक है। फिर क्या होता है, किसान की बीमारी दिन प्रतिदिन बढ़ती चली गई। उसने अपने बेटों को समझाने के लिए एक उपाय सोचा। चारों बेटों को अपने पास बुलाया और एक लकड़ियों का गट्ठर लाने को कहा। तो ये जो किसान है, ये किसान क्या हुआ, बीमार पड़ जाता है और दिन पर दिन उसकी बीमारी बढ़ती जाती है। तो फिर उसने क्या किया, अपने चारों बेटों को अपने पास बुलवाकर एक लकड़ी लकड़ी की गट्ठे, ठीक है, लाने को लिए, लाने के लिए कहा। मतलब लकड़ी की गठेर मतलब बहुत सारे लकड़ियां एक साथ बंधी हुई हैं, ठीक है। फिर क्या होता है, किसान ने लकड़ियों के गट्ठेर को सामने रख देने का इशारा किया और फिर कुछ सोच समझकर बोला, बेटा गंगा प्रसाद, तुम इस गट्ठर को नहीं तोड़ पाए। सॉरी सॉरी, यहाँ देखो, किसान ने, किसान अपने बेटे को ये लकड़ी का गट्ठेर लाने के लिए कहा और फिर कहा, बेटा गंगा, तुम सबसे बड़े हो, इसीलिए सबसे पहले तुम इस गट्ठर को तोड़कर दिखाओ, ठीक है।
फिर बेटा गंगा प्रस, फिर ये क्या हुआ? ये बेटा, ये है बेटा गंगा प्रसाद। तो इसने लकड़, लकड़ी की इस गट्ठेर को तोड़ने की कोशिश की। फिर उसने क्या कहा? अरे, ये तो टूट नहीं रहा है। फिर इसने कहा कि अरे, ये तो बिल्कुल नहीं टूट रहा है। बेटा गंगा प्रसाद, तुम इस गट्ठर को नहीं तोड़ पाए। चलो, कोई बात नहीं, अब तुम इस गट्ठर को अपने छोटे भाई देवदास को दो। फिर ये किसान ने क्या कहा कि बेटा गंगा प्रसाद, तुम तो इस गट्ठर को नहीं तोड़ पाए, तुम अपने छोटे भाई को ये गट्ठर दे दो, ठीक है? फिर क्या होता है? बेटा देवदास, अब तुम इस गट्ठर को तोड़कर दिखाओ। हाँ तो पिताजी मुझसे भी ये नहीं टूट रहा है। तो फिर उन्होंने क्या किया, जब बड़े बेटे से नहीं हुआ तो उसने छोटे बेटे को कहा कि इस लकड़ी को गट्ठर को तोड़कर दिखाओ, लेकिन छोटे बेटे से भी ये गट्ठर नहीं टूटा। इसी प्रकार बारी बारी से चार बेटों ने लकड़ियों के गट्ठर को तोड़ने की कोशिश की, परंतु वे उसे तोड़ने में असमर्थ रहे। तब बूढ़े किसान ने लकड़ियों के गट्ठर को खोलने के लिए कहा, बेटा, अब तुम चारों एक एक लकड़ियाँ लेकर तोड़ो। अरे, ये तो टूट गई। चारों बेटों ने अपनी अपनी लकड़ी को तोड़ दिया। इस बात पर किसान ने उन्हें समझाया कि यदि तुम लकड़ियों के गट्ठर की तरह मिलजुल कर रहोगे तो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता। यदि तुम लड़ते झगड़ते रहे तो इस अकेली लकड़ी की तरह तुम्हें कोई भी तोड़ सकता है, अर्थात नुकसान पहुँचा सकता है। इस प्रकार किसान के समझाने पर चारों बेटों की समझ में आया कि हमें मिलजुल कर रहना चाहिए। तो इस कहानी में एक किसान था जो हमेशा मेहनत करके अपने परिवार का भरण पोषण करता था। उसके चार बेटे थे, लेकिन वो चार बेटे क्या करते थे, आपस में हमेशा लड़ते झगड़ते रहते थे। ये किसान हमेशा उनको समझाता था कि तुम आपस में मत लड़ो, मत झगड़ो, मेहनत करो, लेकिन उस, उन चारों के कानों पर किसान की बातों का कोई असर नहीं पड़ता। एक दिन किसान बीमार हो गया और उसने, और उसकी बीमारी दिन प्रतिदिन बढ़ती गई। फिर उसने क्या कहा, अपने चारों बेटों को शिक्षा देने के लिए उन्हें एक लकड़ी की गट्ठेर लाने को कहा और उसको तोड़ने को कहा। बारी बारी चारी, चारों बेटों ने कोशिश की, लेकिन उस लकड़ी को गट्ठर, लकड़ी के गट्ठर को नहीं तोड़ पाए। फिर किसान ने क्या बोला कि अब इस लकड़ी के गट्ठर को खोलो एक और एक एक लकड़ी लेकर तोड़ो। तो चारों बेटों ने एक एक लकड़ियाँ हाथ में ली और उसको आसानी से तोड़ दिया। तब किसान ने अपने बेटों को समझाया कि देखो, जब ये लकड़ी गट्ठेर बनकर था मतलब इकट्ठा था तो उसे तुम लोग नहीं तोड़ पाए, लेकिन जब ये लकड़ी अलग अलग हुए तो तुम लोगों ने आसानी से उसे तोड़ दिया। इसी तरह अगर तुम चारों हमेशा लड़ते झगड़ते रहोगे तो कोई भी तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन अगर तुम चारों हमेशा इकट्ठे रहो, मेहनत करो, तो तुम्हें कोई तोड़ नहीं सकता, मतलब तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। ठीक है, तो इसी तरह किसान ने अपने बेटों को शिक्षा दिया कि हमेशा मिलजुल कर रहो। तो बच्चों, इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें आपस में कभी लड़ना झगड़ना नहीं चाहिए, एकता में ही बल है। ठीक है बच्चों, तो आप इस अध्याय को अच्छे से पढ़िए और किसान ने जो शिक्षा अपने चारों बेटों को दिया है, आप भी अपने जीवन में उस शिक्षा को प्रयोग कीजिए। ठीक है।